नमस्कार दोस्तों आप देखर रोड़ो इलो जी FCI AG3 का एक्जाम एक तारीक और साथ तारीको हो चुका है बहुत सारे सिफ्ट्स में नेशनल पार्क से कोशन पूछे गए तो एक कोशन समझे इससे पक्का रहता ही है क्योंकि टोटल 104 नेशनल पार्क है और अबेश सीवाति के इससे कोशन बहुत सारे बनते हैं और तुरंत याद हो पाना मुस्किल है तो मैंने सारे नेशनल पार्क को इस वीडियो में कभर किया है अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आकोन को भी प्रेस कर ले और बहुत सारे टॉपिक मैंने अपने चैनल पे डाला है आप जा कर देख सकते हैं अगर आपका एक्जाम 14 या 21 तारीक है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखे और स्पीड बढ़ा कर भी देख सकते हैं मद्य पर्देश में टोटल 10 नेशनल पार्क है सबसे जादर नेशनल पार्क मद्य पर्देश में ही है और अगर पुछा जाए इसके बाद कौन है तो वो है अंडमान एन निकोबार अंडमान एन निकोबार में टोटल 9 नेशनल पार्क है तो चली एक एक करके देखते हैं बांधो गड़, फॉसिल, कानहा, माधाव, डाइनोसोर उसके बाद संजय गांधी, सत्पूरा, वन विहार, पेंच, प्रियदर्शनी देखिए, पेंच, प्रियदर्शनी जरूर लिखेगा क्योंकि एक पेंच नेशनल पार्क जो है, वो है माहराष्ट्रा में तो मद्ये पर्देश् का ज्यादा सिसले पूछता है कि टूटल 10 नेशनल पार्क है यहां और कणानी जोड़ा सा का बन सकता है पन्ना नेशनल पार्क यहींपे है पन्ना एक जिला है मद्ये परदेश का आप मिलता है लोटबर अंडिया में तो इसलिए इंपोर्टेंस रखता है तो क्रिज नीच से रिलेटेड जो भी नेशनल पार्क मिलेंगे आपको जिसे बांधाव है कानहा है माधाव है यह सब सब आपको मिलेगा मध्य परदेश में अगला आपके सामने है उत्तरा खंड देखिए जिम कॉर्बेट डबल टी यहां भी है और डबल टी यहां भी है तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है वो उत्तरा खंड में है और यह इंडिया का पहला नेशनल पार्क है उसके बाद है गंगोतरी, गोविंद पसु विहार, नंदा देवी, ये नंदा देवी पूछता है और राजा जी, राजा जी नेशनल पार्क, उसके बाद वैली ओफ फ्लावर्स राजा जी को मन किया पूजा करने का, तो वो फ्लावर्स लेके गए, गंगोतरी में नहाए, फिर पसु विहार का दर्सन किये, उसके बाद नंदा देवी के साथ वापस आ गए, तो इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, अगला है हिमाचल पर्देश, हिमाचल पर्देश में टोटल 5 नेशनल पार्क है, बहुत सारे एस्टेट है, जहां पर 5 नेशनल पार्क है, जैसे करनाटका है, करनाटका में भी 5 नेशनल पार्क है, उसके बाद आपको गुजरात तो इंदर किला, खीर गंगा, पिन वैली, ये देखिए, सैलेंट वैली और पिन वैली, सैलेंट वैली जो है, वो है हिमाचल परदेश में, स्वारी, सैलेंट वैली जो है, वो है आपका केरला में, और पिन वैली जो है, वो है हिमाचल परदेश में, तो हिमाचल परदेश यह यह 5 है उसके बात करतें एक करल। करल में। अपन्मोलाइन में थétais चुल्य का सर्क्राइज कर देंस हुली में 10- Hyundai Homotonous थायब का लगता है। collapse, P पार्क का नाम है जो राजस्थान में है उसके बाद केवला देव घाना नेशनल पार्क ये राजस्थान में ये बहुत पूछता है बहुत इंपोर्टेंट है उसके बाद रन्थंबोर ये भी इंपोर्टेंट है ये रन्थंबोर पूछता है और सरिस्का ये तीन जो नेशन के north park और आजाए यह करणातिका करणातिका बांधिपूर बहुत पूच्छता है यह बांधिपूर नेशनल पार्क ऊगंगे नेसनल पार्क है मैं आगे कबर करूँ गाए अंडमान निंप भार में toll नौ नेसनल पार्क है कि कई अंडमान निंप embora में जितने भी नेसनल पार्क है वह कहींने कहीं एक दूसरे से कनेक्ट होते है जैसे I «ize land», I island la guy, Icon अगर लगा हुआ है तो यह अंडमान ए निकोबार का नेशनल पार्क है जैसे साउथ है नौर्थ है मिडिल है तो यह सब सब अंडमान ए निकोबार के नेशनल पार्क है उसके बाद केमबल बे हो गया गेलेथिया हो गया इसमें जो आपको याद करना है वो यह करना है मॉंट Harriot, Mont Harriot National Park जो है वो अरुना चल्प, सॉरी, अन्मान ए निकोबार में है, Mont Harriot, ये आपको याद करना है, बाकी आपको ऐसे ही याद हो जाएगा, उसके बाद ये है, रानी जहासी, रानी जहासी मरीन और सैडल पिक, उसके बाद महात्मा गांधी मरीन, इसको City Forest भी बोलते हैं, मतलब सली, मली या City Forest, दोनों में से एक अगर मिलेगा आपको, तो आप जमू कस्मीर उसको मारिए, यहाँ पर टोडल तीन नेशनल पार्क है, एक किस्तवर भी है, और एक है दठीगम, दठीगम नेशनल पार्क है, उसके बाद अरुनाचल पर्देश में, मॉलिंग है और नाम दफा है, यह बहुत पूछता है, कन्फूज़ाइस है इसलिए, मॉलिंग और नाम दफा, तो नौर्थिष्ट के जो भी नेशनल पार्क है, उसको जरूर याद करके रखिए आप, उसके बाद तिरपूरा का है, क्लाड़ेड लेवपार्ड नेशनल पार्क, विष्ट बंगाल में एक है, बकसा, उडिसा में भीतर करिका और सिमली पाल, यह बहुत पूछता है, भीतर करिका और सिमली पाल के बारे में, तो यह उडिसा का है, महाराष्टा का मैंने बताया, पेंच, उसके बाद गोवा, अगर आप पहुच जाएंगे, तो भागवान महाबीर, मौलेन नेशनल पार्क है, गुजरात में गीर है, और ब्लैक बग है, तो गुजरात का गीर पूछता है, जी-जी हो गया, उसके बाद ब्लैक बग अगर पूछ दिया, तो गुजरात में गुजरात में है, आंधर पर्देश में है, पापी कॉंडा नेशनल पार्क, ये सब सारे इंपोर्टें नेशनल पार्क मैंने आपको करवाएं, उसके बाद अगर आप जारखंड का बात करिएगा, तो जारखंड में बेतला नेशनल पार्क है, बिहार में एक ही है, बिहार में एक ही नेशनल पार्क है, जिसको वालमी की नेशनल पार्क बोलते हैं, उसके बाद उत्तर परदेश उतना बड़ा है, वहाँ भी एक यह है जो है दुदवा निशनल पार्क तो सारे निशनल पार्क मेंने कफर किये हैं इस विडियो के माते हम से उसके बाद चृतिस गड़ आपका छूट रहा है 36 गड़ में जो है 36 गड़ में जो नेशनल पार्क है वो है एक है आपका 36 गड़ में मिलेगा गुरू घासी दास नेशनल पार्क जिसको संजर नेशनल पार्क भी बोलते हैं उसके बाद इंदरावती है और कंगेर वैल्ली है तो गुरू घासी दास ये याद रखना है उसके आपका गुरू घासी दाश जिसको संजर नेशनल पार्क भी बोलते हैं तो इतने सारे नेशनल पार्क मैंने आपको करवाएं अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब करें और भी वीडियो डाले हुए हैं उसको भी आप देखिए थैंक यू